हेलो दोस्तों सब्सक्राइब करें मेरे चैनल और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले वीडियो देखने के लिए और वाचिंग वेल्ड पॉर्फेक्टली ऑन एसेस और वेल्डिंग करते बग यह इसका ध्यान रखें कि बहुत दीरे दीरे वेल्डिंग करें और चोटे छोटे इसलोट्स में वेल्डिंग करें इसका सबसे अच्छा फायदा यह बिलेगा कि आपका जो एसेस है तो स्रिंक नीग देखें ध्यान से इसका फायदा यह होगा इससे रुक रुक करें वेल्डिंग इसका फायदा यह होगा कि आपका जो जॉब होगा फर्फेक्टली शेप में रहें जो बादो बादो लादो कि इस वेल्डिंग को टिंग वेल्डिंग में कहते हैं और इस वीडियो को प्रूरा जरूर देखते हैं करेंट का कॉंबिनेशन और शीट के गेज के कॉंबिनेशन बड़ा ध्यान से रखना है अपने देखे कितने धीरे धीरे वेल्डिंग करना है और जंदबाजी नहीं करें वेल्डिंग करते हैं क्योंकि इस टील जब भी वेल्डिंग होता तो बहुत तेजी से पहलता है जिसके कारण कि आपका जो जॉब हो वो डीफॉर्म हो सकता है और जो आप यह देख रहे हैं यह एक वैक्यूमाइज बाउल बन रहा है यह डबल बॉर्ड चैमबर है अब देख सकते हैं बहुत ही यहार से धीरे धीरे वेल्डिंग करें प्पषणे तेखवड़ा है जब बहुत है है सबना पह वर व्वड़़ सबस्टन रड़ा सर्द में पड़्या करना है तो कहीं पे भी वेल्डिंग छोट ना निचे लिए जहां को लगता है छुट गया है तो वहां को छोट छोटे स्पोर्ट से करके इसको भड़ते हैं अब आप देख सकते हैं कि यह पाउल कितना शेप में है और यह जॉप कंप्लिट हो चुका है और यह पहला पार्ट है इसके आगे का पार्ट हम बनाएंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगले पार्ट को देखने के लिए